देखिए अब मैं आपको एक सही वाला सजेशन देता हूँ। आप भी जो मैं इस इस क्वेश्चन में जो भी अभी लिखूँगा, चाहे मैं जो भी अभी आपको बताऊँगा, बस आपको इसको लर्न करना है, ठीक है। आपको क्या करना है, इसको लर्न करना है, और इसको आप लर्न कर लेंगे तो आप आगे वाले क्वेश्चन को इसी मेथड से सॉल्व कर लेंगे। क्योंकि मैं सभी क्वेश्चन तो बताऊंगा नहीं, क्योंकि ये है थोड़ा मतलब सभी में हमको वही स्टेटमेंट लिखना पड़ेगा, तो बस आप स्टेटमेंट लिख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। अब हम क्या करते हैं, सॉल्यूशन करते हैं, ठीक है। पहला देखिए, हमें बोला गया root six, prove that root six is an irrational number. तो अब हम क्या करेंगे, इसका उल्टा मानेंगे, लेट root 6, ध्यान से समझिए, पहले स्टेप में क्या करेंगे हम लोग, उसका अपोजिट मानेंगे। Let root root six is a rational number. अब क्यों मान रहे हैं, तो अब ये भी मत पूछिए सर अभी क्यों मान रहे हैं, तो इसलिए मान रहे हैं क्योंकि मानना ही पड़ेगा, <laughs> मतलब इसलिए मान रहे हैं क्योंकि मानेंगे, मानना ही पड़ेगा, मान के ही सॉल्व करेंगे हम लोग। क्योंकि क्लास नाइन में आपको हम एक्सिमोस और एक बार थ्योरम के बारे में डिफरेंस बताए थे, तो उसी बेस्ड पे ये एक्सरसाइज भी होता है। तो root six is an irrational number, मान लिए कि root 6 क्या है, एक रैशनल नंबर है, एंड इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म, इसका सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होगा, बी ए बाई बी। यदि रैशनल नंबर है तो वो ए बाई बी के फॉर्म में आएगा। देन आपको लिखते चले जाना है, then a and b, a and b are integers, क्या है, integers having no common factor than one and b not equal to zero. अब इस चीज़ को ध्यान से समझिए, आपने जो ए बी माना पहली बात, तो इसका जो कॉमन फैक्टर होगा वो क्या होना चाहिए, एक ही होना चाहिए, मतलब दोनों का कॉमन फैक्टर एक होना चाहिए, मतलब को प्राइम होना चाहिए, और बी जो है वो जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, इतना ध्यान रखिए, ठीक है। आपने जो ए बी है, ये जो ए बी है आपके पास, ठीक है, तो ये ए बी क्या होना चाहिए, इंटीजर्स होना चाहिए, no common factor than one, मतलब वन के अलावा कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए, और बी जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए। इतना सा आप कंडीशन समझ लीजिए, ठीक है, इसको लर्न कर लीजिए, चाहे आप लिख लीजिए। अब देखिए ना, अब हम लोग क्या करेंगे, Now root six equal to a by b लिख सकते हैं, क्लियर है। अब क्या करेंगे हम लोग, squaring both side, root six square equal to a square by b square. क्यों? On squaring both sides. I hope कि आपको यहाँ तक समझ में आ गया। अब हम क्या करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पे ये क्या हो जाएगा, six, six equal to a square by b square and अब सिक्स है, इसको हम इधर लेके चले जाएंगे, देखिए क्या हो जाएगा, b square equal to a square. That mean, अब ध्यान से समझिए, अब यहाँ पे देखिए, अब जब आप यहाँ पे देखेंगे तो मैं इसको यहाँ पे लिखता हूँ, then b square equal to a square, यहाँ पे सिक्स है, that mean a square by six हो जाएगा, ठीक है। सिक्स क्या होगा, नीचे आ जाएगा, आएगा, कोई दिक्कत है यहाँ तक नहीं है। चलिए हम लोग अब आगे चलते हैं, यहाँ तक आपको समझ में आ गया। तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, हम्म, अब हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि सिक्स डिवाइड्स ए स्क्वायर। अब हम यहाँ पे लिख देते हैं six divides a square, that mean सीधी सी बात है सिक्स डिवाइड्स ए, जो सिक्स है वो ए को भी डिवाइड कर देगा, जब वो ए स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है तो वो ए को भी डिवाइड करेगा। यहाँ तक आई होप कि आप लोगों के लिए ये क्लियर है। और आप जो है इसको मान लीजिए इक्वेशन वन, यहाँ तक आपको ये मैं कर दिया। उसके बाद मैं थोड़ा सा यहाँ पे बनाऊँगा, थोड़ा सा बस इतना ही प्लेस में मैं इसको सॉल्व करूँगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान देना है, अब आपको यहाँ पे क्या करना है, तो अब क्या हो गया सिक्स इज, ठीक है यहाँ तक। अब हम क्या करेंगे, लेट मान लेते हैं कि आपका जो है ए, ये जो ए है इसको हम लोग मान लेते हैं यहाँ पे क्या मान लेंगे टू सी, ठीक है। ध्यान से समझिए, आपको लिखना बस ज़रूरी है। Let a equal to six c, a को हम क्या मान लिए, यहाँ पे ध्यान समझिएगा, ए को हम मान लेते हैं यहाँ पे सिक्स सी, ठीक है। आपके पास जो भी आएगा, मतलब यहाँ पे जो भी, मतलब यहाँ पे जो आया ए, यहाँ पे जो है ना ए डिवाइड, तो इसको ए को मान लीजिए टू, क्या मान लीजिएगा a equal to six c. यहाँ तक आपको ध्यान में है। अब हम लोग चलते हैं, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, Putting a equal to two c in one we get, ठीक है, हम लोग a equal to T C put करेंगे इक्वेशन वन में। तो इक्वेशन वन क्या है हमारे पास, six b square equal to a square. तो ए स्क्वायर की जगह पे हम लोग क्या करेंगे, सिक्स सी स्क्वायर, क्लियर है। देन ये क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारे पास six b square equal to thirty six c square and ठीक है, then b square equal to क्या हो जाएगा, ठीक है, मतलब सिक्स नीचे चला जाएगा, then b square equal to six c square. तो बी स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा, b square equal to two six square. तो यहाँ पे पहले क्या था हमारे पास कि टू डिवाइड्स, यहाँ पे देखिए six divide a square and यहाँ पे भी क्या आ जाएगा सिक्स डिवाइड बी स्क्वायर, ठीक है। अब ध्यान से समझो, तब ये सिक्स इधर आएगा तो क्या करेगा, डिवाइड होगा। हम यहाँ लिख सकते हैं six divides b square, six जो है क्या कर रहा है, बी स्क्वायर को डिवाइड कर रहा है, that mean six divide b, six divides b. यहाँ तक आई, आई होप कि आप लोगों को क्लियर हो गया। That mean this six is common factor of A B, ठीक है। अब क्या समझ में आ रहा है कि ए के लिए जो कॉमन फैक्टर था वो भी सिक्स था और बी के लिए भी जो कॉमन फैक्टर है वो भी सिक्स है, ठीक है। अब हम यहाँ पे लिखते हैं, ध्यान से समझिएगा। दस हमें क्या पता चला कि six is a common factor, common factor of A and B, ठीक है। सिक्स ही कॉमन फैक्टर है ए एंड बी का। बट अब समझिए हम लोगों ने माना क्या था, but this, this contradicts the fact that A and B have no common factor other than one, other than one, ठीक है। Then हमने जो माना कि भाई इसके अलावा नहीं होना चाहिए, मतलब वन ही उसका दोनों ए एंड बी का कॉमन फैक्टर होना चाहिए, तो सीधी सी बात है द द कॉन्ट्राडिक्ट वी हम लोग क्या लिख सकते हैं, therefore our our assumption is wrong. हमारा जो मानना था भाई वो गलत है। क्यों? क्योंकि हमने उसे मान लिया था कि वो रैशनल नंबर है, ठीक है, लेकिन hence three plus hence root six is irrational. इसीलिए अब हम लोग क्या बोल दिए, root 6 जो है वो irrational number है। अब आपको ध्यान से मैं एक बार क्वेश्चन को फिर से समझा देता हूँ, ध्यान से समझ। हमें पहले बात प्रूव करना है कि root 6 बाई irrational number है, ये है, ये हमें भी पता है कि root 6 irrational है, लेकिन हम मान लेते हैं कि, मान लेते हैं अब यहाँ पे कि भाई जो root 6 है हमारे पास ये क्या है, रैशनल नंबर है, मान लिए। तो रैशनल नंबर का सिंपलेस्ट फॉर्म क्या होता है, ए, ए बाई बी, ठीक है, क्या होता है, ए बाई बी। लेकिन अब क्या है, जो ए एंड बी क्या है वो इंटीजर है और मतलब no common factor other than one, तो एक के अलावा कोई और कॉमन फैक्टर आना नहीं चाहिए। यदि रैशनल नंबर है तो दोनों का जो कॉमन फैक्टर है वो वन होना चाहिए, वन के अलावे नहीं होना चाहिए। यदि वन के अलावे होता है तो वो irrational number ऑटोमेटिकली प्रूव कर देंगे हम लोग, and b not equal to zero. तो हम लोग क्या माना, root 6 रैशनल नंबर है तो ए बाई बी के फॉर्म में लिए, ठीक है, यहाँ तक। अब स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ स्क्वायर किए तो देन root 6 का square then a square by b square, क्योंकि जब यहाँ पे आप स्क्वायरिंग करेंगे तो वो क्या आ जाएगा, देखो ए बाई बी का जब आप स्क्वायर करेंगे तो a square by b square आ जाएगा, तो ऑन स्क्वायरिंग बोथ साइड। अब देखो सिक्स, अब बी को इधर लेके चले जाएंगे तो क्या हो जाएगा, six b square a square. तो यहाँ पे क्या पता चल रहा है कि हमारे भैया जो सिक्स है ना वो ए को डिवाइड कर रहा है, ठीक है, सिक्स डिवाइड ए, क्योंकि जब आप सिक्स को इधर लेके चले आएंगे तो ए स्क्वायर बाय सिक्स हो जाएगा, ठीक है, that mean six divide a square. पहला चीज़ यहाँ तक आपको समझ में आ गया। उसके बाद देखिए, अब हम इसके बाद आते हैं, मान लिए कि भाई जो यहाँ पे ए है ना, ए को हम मान लेते हैं सिक्स सी, क्या मान लिए सिक्स सी, क्यों, क्योंकि हमारे पास सिक्स था तो हम सिक्स सी मानेंगे। एंड ए इक्वल टू यहाँ पे होगा सिक्स सी, ए इक्वल टू क्या मान लिया हम लोग, six c, then in we get six b square equal to a square, then six b square equal to six c square equal to six b square equal to thirty six c square and b square equal to thirty six c square by c. And automatically हमने ये कट करके ये प्रूव कर दिया कि भाई जो हमारा बी है ना वो भी सिक्स से ही डिवाइड हो रहा है, ठीक है, बी भी सिक्स से डिवाइड हो रहा है, ए भी सिक्स से डिवाइड हो रहा है। दैट मीन क्या हो गया यहाँ पे, तो thus this is a common factor of A B. Six जो है वो हमारा कॉमन फैक्टर ए का भी बी का भी। तो हमने जो माना कि भाई no common factor other than one, एक के अलावा कोई कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए, तो जो हमारा अजम्पशन है वो रॉन्ग था। सीधी सी बात है, हमने माना था रैशनल नंबर है, बट वो रैशनल नंबर हुआ नहीं। जब रैशनल नंबर हुआ नहीं तो वो irrational number ही होगा, ठीक है। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया हो। क्वेश्चन नंबर आ, क्या है ये देख रहा हूँ मैं, क्वेश्चन नंबर फोर।